उन्नाव रिप केस पर यूपी पुलिस की प्रेस कॉंफरेंस लुखना उन्नाव गैंग रिप केस में लगातार प्रशासन और उसकी कार्य शेली पर सवाल खड़े हो रहे हैं। गुरुवार को यूपी पुलिस ने इस मामले पर प्रेस कॉंफरेंस करना सिर्फ पूरे मामले में पुलिस या कार रवाय की कड़ी को सामने रखा, बल्कि अपनी भूमिका को भी सपश्ट किया। पुलिस ने यह साफ कर दिया कि किसी भी दोशी को बचाने की कोई मन्शा नहीं है। हाला कि पुलिस ने यह भी कह कि वह अभी आरोपी विधायक कुर्दीप सिंग सेंगर को गिरफतार नहीं करेगी। पुलिस ने कहा कि जब तक अदालत विधायक को दोशी साबित नहीं कर देती तब तक वह उनकी नजर में आरोपी की हैं। पुलिस ने साफ कर दिया कि विधायक की गिरफतारी CBI की कारवाई के बाद ही होगी। यानि अब CBI ही विधायक की गिरफतारी करेगी। यूपी पुलिस नहीं उननाव मामला आरोपी विधायक कुलवीप सिंग सेंगर के खिलाफ दरज होगी एफायार CBI जाच के आदेश यूपी के ग्रह सचे परविंद। कुमार ने कहा कि पुलिस ने दरज मामलों के आधार पर कार रवाई की है और अब इस मामले की विवेचना के लिए CBI को यह केस सौपा जा रहा है। आगे की कारवाई CBI गोंदोश के आधार पर केरेगी पतादे की विधायक कुलवीप सेंगर के खिलाफ एफायार दरज कर ली गई है। विधायक के खिलाफ IPC की दारत 363 अपहरण, 366 अपहरण कर शादी के लिए दवाब डालना, 376 बलातकार, 506 घंकाना और पॉसको एक्ट के तहट मामला दरज किया है। सिट की शुरुवाती रिपोर्ट के बाद कुलवीप सेंगर के खिलाफ फर का फैसला लिया गया है। उन्होंने कहा कि जेल दाखिले से पहले मृतक का मेडिकल केस सही से नहीं किया गया। उत्तरप्रदेश सरकार के लिए हमेशा से मुसीबत बनते रहें। दागी विधायक ग्रह सचिव ने कहा कि इसमें पूरे कत्यों के आधार पर 4 जून का मुकदमा दर्जकर हमने इसकी विवेचना के लिए CBI को भेजने का निर्मे लिया है। विधायक के खिलाफ जो रिप का आरोप है, CBI अब इसमामने की कारवाय करेगी और उसकी गिरफतारी का जिमाब CBI के हाथ में है। विडियो उन आव रिप केस, BJP MLA कुलदीप सिंग, सिंगर के खिलाफ फ़दर जिंदी न्यूज से जुड़े अन्य अप्टेट लगातार हासल करने के लिए हमें फेस्बुक और गूगल प्लास पर जॉइन करें, ट्विटर पर फॉलो करें।